नमस्कार, मैं Sabkishiksha में आपका बेहद स्वागत करती हूं। तो एनडीएमसी ने नवयुग स्कूल की कक्षाओं में दाखिला लेने के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जी हां, नवयुग स्कूल में दाखिला प्रक्रिया जो है शुरू हो गई है, वो भी 13 अप्रैल 2023 से। तो जो एंट्री लेवल क्लास है यानी कि केजी और कक्षा वन, कक्षा पहली जो क्लास है उसमें दाखिले 13 अप्रैल 2023 से 19 अप्रैल 2023 तक होंगे। कुछ नवयुग स्कूल जो है वो कक्षा पहली से शुरू होते हैं, तो कुछ नवयुग स्कूल जो है नर्सरी से शुरू होते हैं। तो जो नर्सरी से शुरू होते हैं उनमें नर्सरी कक्षा में दाखिले होंगे और जो पहली कक्षा से शुरू होते हैं उनमें पहली कक्षा में दाखिले होंगे। और मैं आपको बताना चाहूँगी कि एक क्लास के एक सेक्शन में 35 बच्चों के दाखिले होंगे। अब बात करते हैं कक्षा दूसरी से कक्षा नौवीं तक की कक्षाओं की, तो इनमें केवल खाली सीटों पर ही दाखिले होंगे और इनमें दाखिले होंगे 13 अप्रैल 2023 से 30 अप्रैल 2023 तक। और नवयुग स्कूल सरोजनी नगर में कक्षा छठी में दाखिले नहीं होंगे, इस प्रकार नहीं होंगे। उनमें जो है रिटर्न टेस्ट देकर, एंट्री टेस्ट देकर जो है दाखिले होते हैं, जो कि N S S N E T द्वारा लिया जाएगा। कक्षा दसवीं में कोई दाखिला नहीं होता है, बस कुछ ही मुख्य कारणों की वजह से दाखिला होता है। कक्षा ग्यारहवीं में दाखिला सीबीएसई कक्षा दसवीं के बोर्ड रिजल्ट के बाद शुरू होगा और कक्षा बारहवीं में भी कोई दाखिला नहीं होता है, एक्सेप्ट जो है बहुत ही कोई मुख्य घटना घटी हो तभी दाखिला होता है। अब वे कहना चाहते हैं कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म किस प्रकार मिलेगा, तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है एकदम मुफ्त, एकदम निशुल्क आपको मिलेगा। यह आप डाउनलोड भी कर सकते हैं एनडीएमसी की वेबसाइट से या स्कूल वेबसाइट से, या फिर आप अपने नज़दीकी नवयुग स्कूल जाकर भी उनसे इस फॉर्म की मांग कर सकते हैं। अब वे ये भी बता रहे हैं कि नवयुग स्कूलों में दाखिला कौन-कौन ले सकते हैं, तो जो लोग एनडीएमसी एरिया में रहते हैं यानी कि दिल्ली क्षेत्र में रहते हैं, वे लोग ही नवयुग स्कूलों में दाखिला ले सकते हैं। और कोई भी government valid document photo ID दिखाकर, जैसे कि वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड दिखाकर, या फिर अपना एक साल पुराना बिजली का बिल, पानी का बिल या गैस बिल दिखाकर जो है वो ये फॉर्म ले सकते हैं। अब वे आगे जो है बात कर रहे हैं कि माता-पिता के ही एड्रेस प्रूफ की मान्यता होगी। अगर आप अपने दादा-दादी की, चाचा-चाची की या अन्य किसी रिश्तेदार की एड्रेस प्रूफ दिखाते हैं तो उसको मान्य नहीं किया जाएगा।
फिर वो बता रहे हैं कि बच्चों का दाखिला किस प्रकार होगा, तो बच्चों का दाखिला जो है एकदम पारदर्शिता के साथ होगा। जी हाँ, यानी कि पॉइंट सिस्टम या ड्रॉ ऑफ लॉट्स के द्वारा बच्चों का दाखिला होगा। अब वे ये भी बता रहे हैं कि जो आइडियल स्ट्रेंथ है हर सेक्शन की वो है 35 बच्चे, और सारे 35 बच्चे जो है वो केजी और क्लास वन में दाखिला होगा उनका पॉइंट सिस्टम के द्वारा। और जो है रिजर्वेशन कोटा भी है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बच्चों के लिए। फिर वो ये भी बता रहे हैं कि 30% सीटें जो हैं वो रिजर्व करी जाएंगी कैटेगरी ए के लिए और 70% सीटें जो है रिजर्व करी जाएगी कैटेगरी बी के लिए। तो जिनकी सालाना इनकम जो है 2 लाख रुपए है या उससे कम है वे कैटेगरी ए का हिस्सा है, और जिनकी सालाना इनकम 2 लाख रुपए या उससे ज़्यादा है वे कैटेगरी बी का हिस्सा है। फिर वो आगे बता रहे हैं कि कैटेगरी ए और बी को जो है S C S T categories में भी डिवाइड करा गया है और जो है उसी हिसाब से उनको जो है जो दिल्ली के रिजर्वेशन रूल्स हैं, जो दिल्ली के आरक्षण के जो रूल्स हैं उसके हिसाब से उनको स्कूल में दाखिला दिया जाएगा और यह दाखिला जो है पॉइंट सिस्टम पे दिया जाएगा। तो अब वो ये बता रहे हैं कि किस किस प्रकार पॉइंट दिए जाएंगे। तो सबसे पहले जो है डिस्टेंस की बात कर लेते हैं, यानी कि घर से स्कूल की दूरी की बात कर लेते हैं। तो घर से स्कूल की दूरी के टोटल पॉइंट्स हैं 30 पॉइंट्स। तो अगर बच्चे का घर स्कूल से 3 किलोमीटर के अंदर अंदर है तो उसे पूरे 30 पॉइंट मिलेंगे। अगर बच्चे का घर स्कूल से 3 से 5 किलोमीटर के बीच में है तो उसे 20 पॉइंट्स मिलेंगे। और अगर बच्चे का स्कूल से घर जो है वो 5 किलोमीटर से ज़्यादा दूर है तो उसे केवल 10 पॉइंट्स ही मिलेंगे। अगर बच्चे का कोई सगा भाई या बहन उसी स्कूल में पढ़ रहा है, उसी नवयुग स्कूल में पढ़ रहा है जिसमें बच्चा दाखिला लेना चाहता है, तो उसे पूरे 20 पॉइंट मिलेंगे। अगर वह नहीं पढ़ रहा है तो उसे कोई पॉइंट नहीं मिलेंगे। अगर बच्चे के जो माता-पिता हैं वो कोई गवर्नमेंट या नवयुग स्कूल एजुकेशनल सोसाइटी या फिर एनडीएमसी कर्मचारी हैं तो उन्हें 20 पॉइंट मिल सकते हैं। अगर वे एनडीएमसी या एनएससीएस एम्प्लॉय हैं तो 20 पॉइंट मिलेंगे, और अगर वे कोई और गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, कोई और सरकारी कर्मचारी हैं तो उन्हें 15 पॉइंट्स मिलेंगे। फिर वो आगे बता रहे हैं कि अगर जो बच्चा है वो गर्ल चाइल्ड है, यानी कि लड़की है, या फिर पहला बच्चा है अपने माता-पिता को, तो उसे 10 पॉइंट मिलेंगे। अगर बच्चा पर्सन विद डिसेबिलिटी कैटेगरी से यानी कि दिव्यांग है तो भी उसे 10 पॉइंट मिलेंगे। अगर बच्चे के जो माता हैं वे सिंगल पेरेंट हैं या पिता सिंगल पेरेंट हैं या फिर बच्चे के दोनों ही पेरेंट्स नहीं हैं, वे अनाथ हैं, तो भी उन्हें 10 पॉइंट मिलेंगे। तो ये जो है ये टोटल 100 पॉइंट हैं जिनके बेसिस पर बच्चों को दाखिला दिया जाएगा।
फिर वो बता रहे हैं कि अगर माता पिता ने जो फॉर्म भरा है बच्चे के लिए, उस फॉर्म में कोई गलती दिखाई देती है, कोई कमी दिखाई देती है, कोई त्रुटि दिखाई देती है, तो दो दिन का समय माता पिता को दिया जाएगा उस गलती को ठीक करने के लिए, उस गलती को सुधारने के लिए। फिर वे बता रहे हैं कि जब भी पॉइंट सिस्टम के बाद अगर ड्रॉ ऑफ लॉट्स किया जाएगा तो माता पिता को जो है एसएमएस के थ्रू, ईमेल के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू और नोटिस बोर्ड के थ्रू ये बात बता दी जाएगी कि जो है अब दो दिनों में जो है हम ड्रॉ ऑफ लॉट्स करने जा रहे हैं। तो दो दिन पहले आपके पास खबर आ जाएगी कि अब दो दिन बाद जो है आपको अपने बच्चे के स्कूल में जाना है और देखना है कि किस प्रकार जो है कौन-कौन से नेम निकल कर आ रहे हैं और इन सभी को जो है वीडियो बनाया जाएगा और एक साल तक स्कूल वाले इसको कम से कम अपने पास रखेंगे ताकि अगर कभी भविष्य में भी आपको यह वीडियो देखनी पड़े कि किस प्रकार आपके बच्चे का नाम आया है या नहीं आया है तो आप जाकर स्कूल में ये बात देख सकते हैं। ये कार्यक्रम जो है एकदम पारदर्शिता के साथ किया जाएगा और सभी पेरेंट्स की ये जिम्मेदारी है कि वे खुद जो है ड्रॉ ऑफ लॉट्स को जो है जाएं और अपने बच्चे का देखें। अब आगे जो है वो बता रहे हैं कि एज लिमिट क्या है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एंट्री लेवल की, यानी कि प्री प्राइमरी या के जी कक्षा में दाखिला लेने के लिए बच्चे की उम्र जो है कम से कम चार वर्ष होनी चाहिए, यानी कि बच्चा एक अप्रैल 2018 से 31 मार्च 2019 के बीच में जो है पैदा हुआ होना चाहिए। और कक्षा पहली में दाखिला लेने के लिए बच्चे की कम से कम पाँच वर्ष उम्र होनी चाहिए, यानी कि बच्चा एक अप्रैल 2017 से 31 मार्च 2018 के बीच में पैदा हुआ होना चाहिए और यह जो उसकी उम्र है वह 31 मार्च 2023 पर रखकर जो है कैलकुलेट करी जाएगी, नापी जाएगी। अब वे आगे बता रहे हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है सबमिट करने होंगे। अगर आपके बच्चे का नाम आ जाता है तो आपको जो है सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। अगर गलती से भी उन्हें पता लग गया कि आपने कोई डॉक्यूमेंट फेक सबमिट करा है, कोई जाली डॉक्यूमेंट सबमिट करा है, तो जो है आपके बच्चे को कतई एडमिशन नहीं मिलेगा। इसीलिए सही डॉक्यूमेंट सबमिट करिएगा। तो सबसे पहले वो आपसे डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट मांग रहे हैं, आपके बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र मांग रहे हैं। फिर वे आपसे आपका आय प्रमाण पत्र मांग रहे हैं, इनकम सर्टिफिकेट जो बताए कि आप सालाना दो लाख रुपए या उससे कम या उससे ज़्यादा कमाते हैं। फिर उसके बाद वे आपसे आपका वोटर आईडी या आधार कार्ड मांग रहे हैं एज प्रूफ ऑफ रेजिडेंस, यानी कि आपको अपना निवास प्रमाण पत्र देना है। फिर वे आपसे आपकी बैंक की पासबुक या बिजली का बिल या पानी का बिल या गैस का बिल मांग रहे हैं, जो कि माता-पिता के नाम पर ही होना चाहिए। फिर वे आपसे कॉपी ऑफ गूगल मैप भी मांग रहे हैं, जिसमें यह दर्शाया हुआ हो कि आपके घर का स्कूल से कितनी दूरी है। तो उसमें आपको मार्क करना होगा कि वह तीन किलोमीटर है या पाँच किलोमीटर है या तीन से पाँच के बीच में है या जो भी है। अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से हैं तो आपको अपना जाति प्रमाण पत्र भी दिखाना पड़ेगा। अगर आपका बच्चा दिव्यांग है तो आपको उसका डॉक्यूमेंट भी दिखाना पड़ेगा।
फिर उसके बाद अगर आप अगर आप सरकारी कर्मचारी है या N E S N S E S कर्मचारी है या एन डी एम सी कर्मचारी है तो आपको अपने वो कर्मचारी होने का जो है प्रमाण दिखाना होगा। फिर आपको अपना सेल्फ डिक्लेरेशन लिखना होगा कि यह जो बच्चा है यह आपका पहला बच्चा है या फिर यह बच्चा जो है आपकी पहली लड़की बच्ची है, यानी कि आप, आपकी जो है बिटिया है। फिर आपको जो है एक वैलिड लीगल डॉक्यूमेंट दिखाना होगा। अगर आप एक सिंगल पेरेंट हैं तो तो आपको दिखाना होगा आप, आपके तलाक के कागजात या आपके जो पति या पत्नी है उनकी मृत्यु के कागजात, अगर उनकी मृत्यु हो चुकी है या अगर आपका डिवोर्स हो चुका है, तलाक हो चुका है, तो तलाक के कागजात आपको जो है वो दिखाने होंगे। और फिर यह भी दिखाना होगा कि आप ही अपने बच्चे के लीगल गार्डियन हैं। और अब वे आपसे कह रहे हैं कि जब आप स्कूल में जाएंगे तो आपसे जो है एप्लीकेशन फॉर्म के कोई भी पैसे नहीं मांगे जाएंगे, वह निःशुल्क होगा या आप ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं घर बैठे। लेकिन लेकिन एडमिशन के समय पर अगर आपके बच्चे का नाम जो है सेलेक्ट हो जाता है नवयुग स्कूल में दाखिले के लिए, तो आपको एडमिशन के समय पर बाईस सौ चालीस रुपये जो है सबमिट करने होंगे। अब ये कैसे कैसे सबमिट करने होंगे, तो चालीस रुपये तो आपको one time admission fees submit करना होगा। यानी कि अगर सपोज करिए आपका बच्चा कक्षा पहली में दाखिला ले रहा है और कक्षा बारहवीं में अब वो नवयुग स्कूल से पढ़ लिख कर निकलेगा, तो आपको सिर्फ एक बार चालीस रुपये जो है कक्षा पहली के दाखिले के समय देने हैं। और वो भी अगर आप दो लाख रुपये सालाना से कम कमाते हैं तो आपको केवल बीस रुपये देने हैं। अगर आप दो दो लाख रुपए सालाना से ज़्यादा कमाते हैं तो आपको चालीस रुपये देने हैं। फिर जो है आपको एनुअल डेवलपमेंट फ़ी बारह सौ रुपये देना है, यानी कि आपको स्कूल के डेवलपमेंट के लिए, स्कूल की बढ़ोतरी के लिए हर महीने सौ रुपये देने हैं, यानी कि पूरे साल के बारह सौ रुपये देने हैं। फिर एक कॉजन मनी है जो कि है हज़ार रुपये। यह हज़ार रुपये आपको स्टार्टिंग में देने हैं और साल के आखिरी में यह हज़ार रुपये आपको वापस मिल जाएंगे। लेकिन लेकिन यह हज़ार रुपये आपको तभी वापस मिलेंगे जब आपका बच्चा स्कूल में ढंग से सही से बैठा रहेगा और सिविल रहेगा। यानी कि अगर वो गलती से भी किसी लड़ाई झगड़े में मिल जाता है या स्कूल की कोई प्रॉपर्टी ख़राब करने की कोशिश करता है, बेंच तोड़ देता है, कोई ब्लैक बोर्ड पर मार देता है, स्मार्ट क्लास तोड़ देता है या ऐसा कोई हरकत कर देता है जिससे स्कूल की प्रॉपर्टी को कोई नुकसान होता है, तो उसमें से हज़ार रुपये काट लिए जाएंगे। अगर उन्होंने कोई बहुत बड़ा नुकसान कर दिया है जो हज़ार रुपये से ज़्यादा का है तो आपसे उसके और एक्स्ट्रा पैसे भी मांगे जा सकते हैं। लेकिन अगर आपके बच्चे ने ऐसी कोई तोड़ा फोड़ी नहीं करी है, उसने सही से पूरा साल बिता लिया है, तो आखिरी साल, आखिरी में, साल के आखिरी में आपके पास ये हज़ार रुपये आपको वापसी दे दिए जाएंगे। तो एक तरीके से आपको जो है बारह सौ चालीस रुपये या बारह सौ बीस रुपये ही जो है सबमिट करने हैं। हज़ार रुपये आपको अपने बच्चों को बताना होगा कि आपने हज़ार रुपये दिए हैं और उनको जो है ढंग से बिहेव करना होगा, तो ये आपको जो है साल के आखिरी में वापस दे दिए जाएंगे, आपके बैंक अकाउंट में ये डायरेक्ट ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो यह थी कि नवयुग स्कूल में आपको फॉर्म भरने के लिए क्या-क्या जानकारी की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आशा करती हूँ कि आप जो है जल्दी फॉर्म भरना शुरू कर देंगे, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है, फॉर्म निकल चुके हैं। अगर आप अपने बच्चे का नज़दीकी नवयुग स्कूल में दाखिला कराना चाहते हैं तो जल्दी करिए, आज ही नवयुग स्कूल जाइए और फॉर्म लेकर आइए, या फिर ऑनलाइन फॉर्म डाउनलोड करें और उसको भरें और सबमिट कर कर आएँ। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। Sabkishiksha को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।